यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
ओम शांति। Godlywood Studio द्वारा प्रस्तुत अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। ईश्वरीय ज्ञान विश्व परिवर्तन का आधार है, परंतु यह ज्ञान हम सभी के जीवन को प्रकाशित तब करता है जब हम इन ज्ञान रत्नों को कार्य में लेकर आते हैं, और तभी हम स्वयं के साथ विश्व की अन्य आत्माओं का भी कल्याण कर सकते हैं। इन ज्ञान रत्नों के महत्व को और भी गहराई से समझेंगे हम आज ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा, और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। सब आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
ओम शांति।
सब आज हम बात करेंगे 9 फरवरी 75 के महावाक्यों पर, जिसका टॉपिक है आध्यात्मिक शक्तियों द्वारा विश्व परिवर्तन कैसे। परमात्मा कहते हैं कि स्वयं को अशरीरी आत्मा अनुभव करते हो, इस शरीर द्वारा जो चाहो वही कर्म कराने वाली तुम शक्तिशाली आत्मा हो, ऐसे अनुभव करते हो। इस शरीर के मालिक कर्मेंद्रियों द्वारा कर्म कराने वाले, इन कर्मेंद्रियों से जब चाहो तब न्यारे स्वरूप की स्थिति में स्थित हो सकते हो, अर्थात राजयोग की सिद्धि, कर्मेंद्रियों के राजा बनने की शक्ति प्राप्त की है।
हम सब जो राजयोग का अभ्यास करते हैं उसकी सिद्धि यही है कि हमारी कर्म इंद्रियां हमारे कंट्रोल में रहें।
जी, जी,
आत्मा राजा है, मालिक है, जब चाहे इस कर्म इंद्रियों का आधार ले और जब चाहे इसे न्यारे हो जाए।
जी,
यह शरीरीपन की ड्रिल है और जो इस ड्रिल को बार बार करते हैं, दिन में कई बार, जब समय मिले, घंटे में एक बार भी एक मिनट के लिए इस शरीर से अगर हम डिटैच हो जाएं तो ये कर्म इंद्रियां हमारे कंट्रोल में आ जाएंगी।
हम्म,
पहली हमारी जो मूल शक्ति है मन, उस पर हमारा कंट्रोल आ जाएगा और मन बुद्धि पर जिसका कंट्रोल आ जाता है उसकी कर्म इंद्रियां अपने आप कंट्रोल में रहती हैं।
जी।
तो हम राजा स्वराज्य अधिकारी आत्माएं जो राजयोग का अभ्यास कर रही हैं, उनको यही सिद्धि प्राप्त करनी है कि मन बुद्धि पर और इन सब कर्म इंद्रियों पर हमारा पूरा कंट्रोल हो।
फिर सब आगे बढ़ते हैं। परमात्मा कहते हैं कि राजा व मालिक कभी भी कोई कर्मेंद्रिय के वशीभूत नहीं हो सकता। वशीभूत होने वाले को मालिक नहीं कहा जाता।
विश्व के मालिक की संतान होने के नाते जब बाप विश्व का मालिक हो और बच्चे अपनी कर्मेंद्रियों के मालिक न हो तो क्या कहेंगे? मालिक के बालक कहेंगे। नाम हो मास्टर सर्वशक्तिवान और स्वयं को मालिक समझकर चल नहीं सके तो क्या मास्टर सर्वशक्तिवान हुए?
ये सम्मान सदा स्मृति में रहना चाहिए कि हम सबके पिता परमात्मा सर्वशक्तिमान हैं और हम उनके बच्चे हैं। तो जैसे पिता परमात्मा मालिक है सर्वशक्तियों का, ऐसे आत्मा अपनी कर्मेंद्रियों की मालिक है। तो जब मालिकपन का नशा रहता है, सम्मान रहता है, तब कर्मेंद्रियां उसके कंट्रोल में रहती हैं।
जी।
तो परमात्मा चाहते हैं कि जब आप बच्चे मास्टर कहलाते हो, मास्टर सर्वशक्तिमान हो, तो आपके हर कर्मेंद्रिय पर आपका कंट्रोल होना चाहिए।
जी।
कभी भी किसी भी कर्मेंद्रिय के वशीभूत होकर ये नहीं कहना कि मैं चाहता नहीं था, मैंने बोल दिया, मैं चाहता नहीं था, मैंने देख लिया, करना नहीं चाहता था लेकिन हो गया। तो परमात्मा कहता है ये जो परवश स्थिति है, ये वशीभूत स्थिति है। मालिक कभी भी ऐसा नहीं कह सकते हैं कि मैं चाहता नहीं था इसलिए हो गया।
जी।
जब हम राजयोग का अभ्यास करते हैं तो हमारा अपने आप पर फुल कंट्रोल रहता है। जो देखना चाहें देखें, जो बोलना चाहें बोलें, जो करना चाहें वो करें। आत्मा मालिक बन करके अगर कर्मेंद्रियों से कर्म कराएगी तो कभी भी कोई कर्म विकर्म नहीं बनेगा।
जी।
इसलिए सदा स्मृति रहे कि हम विश्व के मालिक के बालक, बालक सो मालिक हैं।
जी।
जब ये स्मृति रहेगी तब हमारी कर्मेंद्रियां हमारे कंट्रोल में रहेंगी।
परमात्मा कहते हैं कि हम मास्टर सर्वशक्तिवान हैं। ये तो पक्का निश्चय है ना कि यह निश्चय भी अभी हो रहा है। निश्चय में कभी परसेंटेज होती है क्या? बाप के बच्चे तो हैं ही ना, ऐसे थोड़े ही नब्बे प्रतिशत हैं और दस प्रतिशत नहीं है। ऐसा बच्चा कभी देखा है? निश्चय अर्थात सौ प्रतिशत निश्चय।
आत्मा का पिता परमात्मा है। हम आत्माएं जब आत्मिक स्थिति में स्थित रहती हैं तब परमात्मा की निरंतर याद रहती है।
जी।
जब हम देह अभिमान में आते हैं तो देह अभिमान के कारण देह का पिता याद रहता है और देह के पिता में कभी संशय नहीं आता, उसमें संपूर्ण निश्चय रहता ही है।
जी।
लेकिन आत्मा का पिता उसमें संशय में परसेंटेज इसलिए आती है क्योंकि हम सदा अपने आप को आत्मा निश्चय नहीं करते।
जी।
अगर हम आत्मिक स्थिति में स्थित रहें तो निरंतर परमात्मा की याद रहेगी और पक्का निश्चय रहेगा कि हम उसके बालक हैं।
और इसीलिए परमात्मा कहते हैं कि ऐसे सौ प्रतिशत निश्चय बुद्धि बच्चों की पहली निशानी क्या होगी?
निश्चय बुद्धि की पहली निशानी है विजयी। कहावत भी है, निश्चय बुद्धि विजयंती। विजय मिलेगी कैसे? निश्चय से। तो निरंतर इस निश्चय की स्मृति कि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, यह स्मृति रहती है। स्मृति के बिना समर्थी थोड़े ही आएगी। विजयी होने का आधार है स्मृति। अगर स्मृति कमज़ोर होगी, निरंतर नहीं होगी और स्मृति पावरफुल नहीं होगी तो विजयी कैसे होंगे? तो पहले इस निश्चय को सदा स्मृति स्वरूप बनाना पड़ता है।
बार बार रिवाइज करने से स्मृति पक्की हो जाएगी।
जी।
मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ। शुरू शुरू में बाबा ने कई बच्चों से ये प्रैक्टिस कराई कि बच्चे 108 बार लिखो, मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा हूँ।
जी।
तो ये अभ्यास करते करते पक्का हो गया। तो जैसे आत्मा का निश्चय हो गया कि मैं आत्मा हूँ, तो मेरा पिता आत्मा का पिता परमात्मा है और परमात्मा सर्वशक्तिमान है।
जी।
तो जब उसकी स्मृति बार बार रहती है तो समर्थी आएगी कि मैं किसका बच्चा हूँ, किसका बच्चा मालिक हूँ।
जी।
उस स्मृति में रहने से समर्थी आ जाएगी। फिर कभी भी कोई कर्मेंद्रिय से अधीनता के कर्म नहीं होंगे, गलत कर्म नहीं होंगे।
जी।
इसलिए परमात्मा हमको कहते हैं स्मृति स्वरूप बनो, इस निश्चय को स्मृति में ले आओ कि मैं हूँ किसका।
जी।
दो शब्द बार बार पक्के करने हैं, मैं कौन हूँ और मैं किसका हूँ।
हम्म।
और ये अगर दो शब्द पक्के हो जाते हैं तो आत्मा उस समान में स्थित रह सकती है।
सब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि जैसे चलते फिरते लौकिक ऑक्यूपेशन और लौकिक संबंध सदा स्मृति में रहता ही है ना, उसी स्मृति से समर्थी आती है कि मैं ऐसा परिवार का, ऐसे ऑक्यूपेशन वाला हूँ। वैसे ही जो मर्जीवा ब्राह्मण जन्म का संबंध, वो ऑक्यूपेशन है, वो स्वयं का स्वरूप है, वह सदा स्मृति में रहना चाहिए। स्मृति कमज़ोर होने के कारण विजय दिखाई नहीं देती है।
लौकिक में तो कभी भी किसी को भूलता ही नहीं है।
जी।
मैं इस घराने का हूँ, मैं इस पद पर हूँ, ये मेरी पोजीशन है, तो उसकी स्मृति सदा रहती है। क्योंकि जिस प्रकार का हमारा कर्म होता है, जिस प्रकार के हमारे संबंध होते हैं, उस आधार से हमारी स्मृति पक्की हो जाती है।
हम्म। जी। जी।
और कोई भी कर्म करने चलते हैं तो स्मृति पीछे से रहती ही है कि मेरा कर्म होना ही है, मैं इस पद पर हूँ, इस पोजीशन पर हूँ।
जी। हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं आप बच्चे मर्जीवा बन गए और मर्जीवा बनने के बाद उस जीवन से लौकिक से अलौकिक हो गए।
जी।
तो अलौकिक जीवन में भी ये स्मृति पक्की होनी चाहिए कि मैं ब्राह्मण कुल भूषण हूँ, और मैं ब्राह्मण आत्मा परमात्मा की संतान हूँ।
जी।
तो जब वो स्मृति पक्की रहेगी तो समर्थी आएगी। जैसे लौकिक में उसको समर्थी रहती है अपने पद और पोजीशन के, अपने कुल के नशे से, उसकी स्मृति से, ऐसे ही अलौकिक कुल की, इस अलौकिक परिवार की भी स्मृति रहनी चाहिए।
जी। जी।
और इसमें जो परमात्मा ने हमें सम्मान की सीट दी है, जो हमें पद दिया है कि आप कौन हो, परमात्मा की जितनी विशेषताएं हैं उनके आप बच्चे मास्टर हो।
जी।
जब ये स्मृति रहेगी तब समर्थी आएगी।
ऐसा परमात्मा कहते हैं कि विजय हो उसको सिर्फ देखते हुए समय नहीं गवाओ, बल्कि विजय होने का जो फाउंडेशन है उसको मजबूत रखो। कोई सोचे कि मार्ग तय करने से पहले मंजिल पर पहुंच जाएं, यह हो सकता है। मार्ग तो ज़रूर तय करना ही पड़ेगा। तो विजय है मंजिल और मार्ग है निरंतर स्मृति। अतः इस मार्ग को तय कर रहे हो या इंतज़ार में हो कि मंजिल दिखाई दे?
विजय जो हमारी निश्चित है, है निश्चित, कल्प कल्प हम विजयी बने हैं, जानते हैं, लेकिन वो विजय का आधार जो है वो हमारा मार्ग जब हमने क्रॉस किया है, क्रॉस करने के बाद ही मंजिल प्राप्त होगी।
जी। जी।
आज मान लो हमें कहीं जाना है, किसी स्थान पर पहुंचना है, तो ऐसे तो नहीं हम संकल्प से पहुंच सकते हैं, लेकिन स्थूल में अगर साकार में जाना है तो साकार में जाने के लिए हमें उसका रास्ता तय करना पड़ेगा।
जी।
तो परमात्मा कहते हैं विजय तो आपकी निश्चित है, लेकिन उस विजय के लिए आपने जो पहले पुरुषार्थ किया है वो आपको करना पड़ेगा।
जी। जी।
और वो पुरुषार्थ है सदा स्मृति स्वरूप होकर के रहना।
हम्म।
स्वयं की स्मृति रहे, पिता परमात्मा की स्मृति रहे, संगम के समय की स्मृति रहे, तब वो मंजिल जो है विजय की वो प्राप्त हो सके,
और निरंतर रहे, जी।
सदा काल की रहे।
परमात्मा कहते हैं कि सदैव यह सोचना चाहिए कि मिली हुई गॉडली लॉटरी अगर पूरी काम में नहीं लगाएंगे तो खुशी व शक्ति का अनुभव कैसे करेंगे। कितना भी किसी के पास धन हो, लेकिन सुख की प्राप्ति तब होगी जब उसको यूज़ करेंगे। यूज़ ना करें तो देखते हुए सिर्फ खुशी ही होगी, लेकिन उससे जो सुख की प्राप्ति होनी चाहिए वह अनुभव नहीं कर सकोगे।
कईयों के पास धन बहुत होता है, लेकिन वो सिर्फ संभाल के तिजोरी में रख देना, बैंक में जमा कर देना, तो सिर्फ सोच सोच करके खुश हो सकते हैं कि मेरे पास इतना धन है।
जी।
लेकिन अगर उस धन का वो प्रयोग करते हैं, कार्य में लगाते हैं तो उससे सुख मिलता है।
हाँ जी।
साधन होंगे, सुविधाएं होंगी, धन से ही तो साधन आएंगे, लेकिन उस धन का आपने प्रयोग ही नहीं किया है, है कमाया है खूब, लेकिन अपने पास जमा कर लिया, उसको यूज नहीं कर रहे हैं।
बिल्कुल।
तो परमात्मा कहते हैं आपके पास ज्ञान का धन है, गुणों का धन है, शक्तियों का धन है, आप देख देख के खुश हो रहे हो मेरे पास बहुत खजाना है, लेकिन उसको कार्य में लगाओ, सेवा में लगाओ।
हम्म। हम्म।
जितना वो कार्य में लगेगा उतना अंदर से आंतरिक सुख की अनुभूति होगी, क्योंकि उससे कई आत्माओं का भला होगा, कल्याण होगा और उनकी दुआएं मिलेंगी, तो वो सुख की अनुभूति कराएंगी।
जी। जी।
तो एक है खुशी, दूसरा है सुख। देखने से खुशी हो रही है, लेकिन प्रैक्टिकल सुख की जीवन का अनुभव तभी हो सकता है जब उसको कार्य में लगाया जाए।
हम्म। परमात्मा कहते हैं कि लॉटरी तो मिली, लेकिन उसको यूज़ करना अर्थात जीवन में लाना, उसके बिना सुख का, आनंद का व विजयी बनने की खुशी का अनुभव नहीं कर सकेंगे। अनुभव जीवन का मुख्य खजाना है। लौकिक पहलू में भी अनुभवी आत्मा मुख्य गाई जाती है। इस ईश्वरीय मार्ग में भी अनुभवी आत्मा बनना चाहिए। जो बोला वह अनुभव किया।
वास्तव में अनुभव एक बहुत बड़ी अथॉरिटी है।
हम्म।
जो अनुभवी आत्माएं होती हैं उनके बोलने से भी लोगों पर बहुत प्रभाव पड़ता है।
हाँ जी।
कोई बात कोई बच्चा कह रहा है जिसको उसे उसका कोई अनुभव ही उसको नहीं है, तो उसका प्रभाव नहीं पड़ता। वो समझते हैं इस बच्चे को कोई ने पढ़ाया है या कहीं से सीख करके बोल रहा है।
हाँ जी। हम्म।
लेकिन जो अनुभवी होते हैं, बार बार कुछ प्रैक्टिकल कर्म क्षेत्र पर आए हुए हैं, वो जब भी कोई बात कहेंगे तो उनकी बात का प्रभाव पड़ता है। लोग मानते हैं कि ये जो बोल रहे हैं अनुभव की अथॉरिटी से बोल रहे हैं।
हम्म। जी।
तो जब भी हम कोई ज्ञान की बात किसी को सुनाते हैं, पहले अपने आप में उसका अनुभव करके देखा है और देखना चाहिए।
हाँ जी।
मान लो हम आत्मा का ज्ञान देते हैं कि मैं आत्मा हूँ, मैं आत्मा इन कर्मेंद्रियों से कर्म करा रही हूँ, तो उस आत्मिक स्वरूप का मैंने अभ्यास किया, क्या मैंने अपनी कर्मेंद्रियों पर कंट्रोल करके देखा है कि मैं अपने मन पर कितना समय राज्य कर सकता हूँ, मेरी कर्मेंद्रियाँ ये स्थूल कितना हमारे नियंत्रण में है।
जी। जी।
अनुभव अगर किया है और फिर मैं किसी को कहता हूँ आप एक आत्मा हैं, आत्मा समझ करके कर्मेंद्रियों से कर्म करेंगे तो कभी भी विकर्म नहीं होगा।
जी।
बात वही है, एक समझाने वाला समझा रहा है, लेकिन जिसने अनुभव कर लिया की बात का तीर लगेगा, उसकी बात को लोग मानेंगे।
जी। हम्म। बिल्कुल।
तो कोई भी बात जो हम कह रहे हैं, आज हम कहते हैं अव्यक्त वतन है और अव्यक्त स्थिति द्वारा आप अव्यक्त मिलन मना सकते हो, लेकिन हम कह रहे हैं हमने उसका अनुभव कभी किया है?
जी।
हमने उसका किया ही नहीं और दूसरों को हम सिखा रहे हैं तो उसका प्रभाव नहीं पड़ता।
हम्म।
इसलिए परमात्मा कहते हैं बच्चे जो कुछ बोलते हो उसके अनुभवी बनो, पहले खुद अनुभव करो फिर दूसरों को कहो।
जी। फिर से परमात्मा कहते हैं कि यह समझते तो हो कि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, परंतु क्या इसका अनुभव भी किया है? ऐसे नहीं कि अनुभव तो हो ही जाएगा, चल तो रहे हैं। जब तक कोई भी कार्य करने की डेट फिक्स नहीं हो जाती तब तक पुरुषार्थ तीव्र नहीं हो सकता।
वास्तव में कोई भी बात को अगर हम सोचने लगें कि मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ, मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ, तो सिर्फ सोचने या बोलने से उसका अनुभव नहीं होगा।
जी।
उसके लिए जब कोई ऐसी बातें आती हैं सामने, मास्टर सर्वशक्तिमान का अर्थ ही है जिस शक्ति की जिस समय जहाँ आवश्यकता है वो काम में आनी चाहिए।
हम्म।
सिर्फ रटने की या बोलने की बात नहीं है।
जी।
अगर वो शक्ति समय पर आवाहन करते ही ज़रूरत के समय हाजिर हो जाती है, है ना, मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ।
जी।
तो कोई भी कार्य की सफलता का आधार है उस स्वरूप का अनुभव कर लेना। अनुभव एक अथॉरिटी बन जाती है। तो ये अनुभव हो कि मैंने इस समय पर ऐसी परिस्थिति में इस शक्ति का यूज किया, प्रयोग किया, तब वो शक्ति का अनुभव हो जाएगा।
जी।
फिर हम कहेंगे कि आपके आगे परिस्थिति आई है, आप अपने आप को ये समझ करके कार्य करो, तो सफलता हो जाएगी।
हम्म। जी।
तो उसको जब हम बताएंगे तो उसका प्रयोग करने से सफल हो सकता है। सिर्फ हम बिना अनुभव के अगर किसी को कह रहे हैं तो सुनेगा, रटेगा, लेकिन वो प्रैक्टिकल प्राप्ति नहीं होगी।
परमात्मा कहते हैं कि किसी भी लौकिक अथवा अलौकिक कार्य की डेट फिक्स होने के बाद फिर ऑटोमेटिकली कर्म में भी बल आ जाता है। मालूम है फलानी डेट तक यह कार्य संपन्न करना है। डेट को स्मृति में रखने से कर्म की स्पीड भी ऐसे चलती है।
ये मैंने प्रैक्टिकल देखा।
जी।
कोई भी कार्य की डेट अगर हम पहले से फिक्स कर देते हैं कि इस समय तक हम ये कार्य संपन्न करेंगे, तो उसके आधार से प्लानिंग चलती है और उसके आधार से सब मिलजुल करके कार्य किए जाते हैं।
हाँ जी। हाँ जी। जी।
दादी जी को हमने बहुत गहराई से अनुभव किया, देखा कि कोई भी कार्य की डेट पहले अनाउंस कर देते थे।
हम्म।
जैसे हमारा जब ओम शांति भवन बना तो उन्होंने डेट अनाउंस कर दी कि हमें फरवरी में इसका उद्घाटन करना है, जबकि वो फाउंडेशन ही एक साल पहले लगा था।
जी।
82 में फाउंडेशन लगा है जनवरी में, और फरवरी में अनाउंस कर दिया कि इतने समय में हमको ये तैयारी करनी है।
जी।
उसके कारण उस कार्य में स्पीड बढ़ी है।
जहाँ से भी जो सहयोग जिससे मिलना था उसको लिया गया और उसी डेट पर उसका उद्घाटन हुआ।
जी। हम्म।
तो जब भी कोई भी कार्य, चाहे पुरुषार्थ के मार्ग में चाहे स्थूल कार्य की, अगर हम डेट फिक्स करते हैं कि इतने समय में मुझे इस लक्ष्य को प्राप्त करना है, तो उसी लक्ष्य के अनुसार हमारी स्पीड तेज हो जाती है।
जी। हम्म।
इसलिए परमात्मा हम सबको कहते हैं अपने संपूर्णता की डेट को भी फिक्स कर लो कि मुझे इतने वर्षों में अपनी इस स्थिति को बना करके दिखाना है, तो स्पीड पुरुषार्थ की तेज हो जाएगी।
हम्म। जी। हम्म।
तो तीव्रता का आधार है अपनी डेट को निश्चित करना। इस निश्चित डेट तक मैं आत्मा इस स्थिति को प्राप्त कर लूँगी।
परमात्मा कहते हैं कि इस ज्ञान का मुख्य स्लोगन ही है कि अभी नहीं तो कभी नहीं। इसकी डेट कल या परसों नहीं होती, इसकी डेट होती है अभी, घंटे के बाद भी नहीं। इसलिए जितना निश्चय रखेंगे कि ये करना ही है, करेंगे नहीं, करना ही है, यह है दृढ़ संकल्प।
कई बार हम सोचने लगते हैं कर लेंगे, हो जाएगा, संकल्प में अगर ढीलापन है तो कार्य कभी संपन्न नहीं होता।
जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं ये स्लोगन सदा याद रखो। साकार में ब्रह्मा बाबा कहते थे, कोई भी मैटर लिखवाते थे, उसके नीचे लिख कहते थे लिखो बच्चे, अभी नहीं तो कभी नहीं, जो करना है अभी कर लो, श्रेष्ठ कर्म के लिए सोचने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
कोई भी श्रेष्ठ कर्म अगर आपको आ रहा है, उसी समय आया संकल्प और कर लो, तो तुरंत निर्णय लेने से सफलता मिल जाएगी। हो सकता है आपने अगर सोचा कर लेंगे तो उस बीच के गैप में कहीं माया का वार हो सकता है, कोई विघ्न आ सकता है।
जी।
इसलिए कल के ऊपर कोई भी कार्य छोड़ना ही नहीं है।
जी।
वैसे भी कहते हैं कल तो काल का नाम है, इसलिए कभी भी कल कर लेंगे, हो जाएगा, समय पड़ा है, परमात्मा को ये शब्द अच्छे नहीं लगते।
जी। हम्म।
जो करना है अभी अभी करना है,
बिल्कुल। परमात्मा कहते हैं कि समय का ख्याल तो रखना चाहिए ना। यह भी सोचो कि प्रारब्ध कितने समय की है, दो युग की प्रारब्ध है ना। इस पुरुषार्थ की प्रारब्ध का समय कितना कम रहा, यह सदा स्मृति में होना चाहिए। बहुत काल की प्रारब्ध पानी है तो पुरुषार्थ भी बहुत काल का चाहिए ना। अगर लास्ट टाइम पुरुषार्थ करेंगे तो प्रारब्ध भी लास्ट की ही मिलेगी। पुरुषार्थ फर्स्ट नहीं और प्रारब्ध फर्स्ट वाली चाहिए।
इसलिए रेस करने की ज़रूरत है।
जी।
जिस दिन से परमात्मा का परिचय मिला, संपूर्ण निश्चय हुआ, उस दिन से ही अगर हम तीव्र पुरुषार्थ करने लगे, फास्ट पुरुषार्थ, अपना संकल्प, बोल, समय, संपत्ति जो हमारे खजाने हैं, परमात्मा की जो देन हमें प्राप्त हुई है, अगर उसको हम सफल करना सीख जाएं, कुछ भी व्यर्थ न जाए।
जी। जी। जी।
जिस दिन से निश्चय हो गया उस दिन से एक संकल्प भी व्यर्थ न चलाएं, एक बोल भी व्यर्थ न जाए।
जी।
जो संपत्ति है ज्ञान की, गुणों की या स्थूल संपत्ति, वो केवल ईश्वरीय सेवा में सफल कर लें तो थोड़े समय में भी कोई आत्मा लास्ट आते भी फास्ट जा सकती है।
हम्म। जी।
लेकिन जितना समय मिला है उतने समय में अगर लगातार ऊंचे से ऊंचा अच्छा पुरुषार्थ किया जाए तो बहुत काल की प्रारब्ध बनाई जा सकती है।
हम्म।
इसलिए परमात्मा कहते हैं कि पुरुषार्थ का समय बहुत थोड़ा है, प्रारब्ध है आधा कल्प की, तो ये थोड़े समय के अंदर ऐसा पुरुषार्थ करो जो आपको पूरे कल्प की, आधा कल्प की प्रारब्ध प्राप्त हो जाए।
परमात्मा कहते हैं कि कोई भी बात सामने आए तो उसको एक साइट और सीन समझो। जैसे रास्ते चलते अनेक प्रकार की साइट्स और सीन्स आती हैं, लेकिन जो मंजिल को पाने वाला होता है वह उसको देखता नहीं है, उसकी बुद्धि में मंजिल की प्राप्ति ही रहती है। तो यहाँ भी बुद्धि में मंजिल रखनी है, न कि वह बातें।
अगर समय की स्मृति रहती है कि मान लो इतने समय तक मुझे स्टेशन पहुंचना है, गाड़ी छूटने का ये समय है, और हम अपने घर से स्टेशन तक जाने के लिए कोई साधन लेते हैं और उस साधन के बीच में कोई भी साइट सीन्स आती हैं, तो उन साइट सीन्स को हम कभी भी देख, देखने के लिए रुकते नहीं हैं।
जी। जी।
सोचते इसको छोड़ो, मुझे तो ट्रेन पकड़नी है, मुझे तो समय पर पहुंचना है।
जी। बिल्कुल।
लेकिन लक्ष्य निर्धारित है, टाइम फिक्स है, तब हम रेस कर सकते हैं। तो परमात्मा भी कहते हैं कि बच्चे अगर समय निश्चित कर लोगे कि मुझे संपन्न बनना है, संपूर्ण बनना है, इसलिए कोई भी बातें आए साइड में, कोई भी बातें आए, मुझे उनको नहीं देखना। ये सब साइड की सीन्स हैं।
और इसलिए भाई साहब परमात्मा कहते हैं कि अगर छोटी सी बात को देखने में ही समय गवा देंगे तो मंजिल पर समय पर पहुंच नहीं सकेंगे। तो अब दृढ़ता लाने का समय है, नहीं तो कुछ समय के बाद इस समय को भी याद करना पड़ेगा कि समय पर जो करना था वह नहीं किया। भाई साहब आज हमने समझा कि समय का क्या महत्व है और कैसे हम निश्चय बुद्धि होकर दृढ़ता द्वारा विजयी बन सकते हैं। भाई साहब स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि निश्चय बुद्धि की निशानी है सदा विजयी, और इसके लिए निरंतर इस निश्चय की स्मृति में रहना है कि मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ। यह स्मृति ही हमें समर्थी दिलाती है। परमात्मा ने कहा कि हमें ईश्वरीय ज्ञान खजानों को अपने जीवन में प्रयोग करना है, उनका अनुभव करना है, तभी हम सुख, शांति, आनंद और प्रेम को प्राप्त कर सकते हैं।
दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा Email आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आप सभी के समक्ष हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। ओम शांति।
मुख्य सार, राजयोग की सिद्धि अर्थात कर्मेंद्रियों के राजा बनना, गॉडली लॉटरी, लॉटरी को यूज करना अर्थात जीवन में लाना, उसके बिना सुख, आनंद व विजय बनने की खुशी का अनुभव नहीं कर सकते। 100% निश्चय बुद्धि बच्चों की निशानी है। विजय, विजय है मंजिल और मार्ग है निरंतर स्मृति। बहुत काल की प्रालब्ध पानी है तो पुरुषार्थ भी बहुत काल का चाहिए। बाप से स्नेह, बाप के कार्य से स्नेह और बाप द्वारा मिली हुई नॉलेज से स्नेह, इन तीनों का बैलेंस रखो।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें अमूल्य Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।